Good morning student of standard one. आपका अभी फर्स्ट टर्मिनल एग्जामिनेशन अभी अभी तुरंत ख़त्म हुआ है। अब इसके बाद से हम next chapter chapter six the ugly duckling पढ़ेंगे। बच्चों, आपने, आप में से बहुत बच्चों ने इस बार टर्मिनल्स में भी अपियर नहीं, अपियर आप लोग नहीं हो पाए हैं। इससे पहले पीरियोडिक हुआ था, उसमें भी अपियर नहीं हुए हैं। ये तो ठीक नहीं है, आप लोग को अपियर होना चाहिए ऑनलाइन। आपको जो लिंक मिलता है, लिंक वन, लिंक टू, उसको देखना चाहिए प्रॉपरली। और अभी गूगल क्लासरूम या गूगल मीट को भी आप लोग को अपने मोबाइल पे डाउनलोड करके अपना ईमेल एड्रेस बना के अपने मम्मी पापा के नाम के आगे ईमेल एड्रेस आप अपना अपना नाम लिख लेंगे अपने मम्मी पापा के ईमेल एड्रेस के आगे, तो बस आपका बन जाएगा। बहुत बड़ी बात नहीं है। अगर नहीं बने, प्रॉब्लम है, तो स्कूल में आके भी कंसल्ट करें। बहुत बच्चे आते नहीं हैं, जिससे उनकी पढ़ाई में बाद में प्रॉब्लम होगी। तो बच्चों, आप अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू करना चाहते हैं तो स्कूल में आके जो भी आपको इन्फॉर्मेशन मिलता है उससे आप आके हम लोग से जानकारी ले। अगर नहीं समझ में आता है तो हम लोग बताएंगे, लेकिन आ, आप आए तो। तो चलो, वो तो बात हो गई आपको फर्दर की। जो बच्चे पढ़ रहे हैं उनके लिए आज हम चैप्टर सिक्स में द अगली डकलिंग पढ़ाएंगे। अगली का मतलब होता है बदसूरत और डकलिंग का मतलब होता है बतख के बच्चे। अभी मैं आपको एक बार स्टोरी रीड कर देती हूँ, फिर इसका हिंदी मीनिंग से बताऊंगी। Mother duck looked at her three eggs. One egg moved, then there was a sound crack. Out popped a tiny fluffy yellow duckling. My first duckling. Mother duck clapped her wings. Another egg moved. Then there was a sound crack. Out popped a tiny fluffy yellow duckling. My second duckling. Mother duck clapped her wings. The last egg hasn't cracked. But why is it so big and grey? The big grey egg moved. Then there was a loud sound crack. Out popped a big grey duckling. Mother duck and the two duckling, two little ducklings looked at him closely. They called him the ugly duckling. यहाँ एक मदर डकलिंग डक की स्टोरी मैं बता रही हूँ, जिसके तीन अंडे थे। दो अंडे तो उसके बहुत अच्छे से क्रैक हुए, उसमें से बहुत ही प्यारे प्यारे दो बच्चे आए।
छोटे से और बहुत ही फूले फूले से फ्लफी बच्चे आए, जिसको देख के मदर डक को बहुत खुशी हुई। लेकिन जो तीसरा एक था, वो बहुत बड़ा था साइज़ में और वो जल्दी फट भी नहीं रहा था। लेकिन जब वो फटा तो उसमें से एक जो डक, डकलिंग निकला, उसको जब उसको बगल से उसकी, उसके पास से उसकी मम्मी और दोनों बच्चे देखे तो वो उसने बहुत अच्छे नहीं लगे, क्योंकि वो बिग और ग्रे कलर का था। तो उसे वो उन्होंने अगली डकलिंग कहा, यानी कि बदसूरत बच्चा। The ugly duckling wanted to play with his brother and sister. वो जो ग्रे और बिग कलर का, जिसे मदर डक और उसके बच्चे, दोनों बच्चे अगली कहते थे, बदसूरत कहते थे, वो अपने भाई बहनों के साथ खेलना चाहता था। ही, लेकिन उसके भाई बहन क्या बोलते थे उसके लिए? He is so big, I don't want to play with him. वो कहता था, वो एक भाई, उसके भाई बोले कि, भाई बोला कि वो बहुत बड़ा है, मैं उसके साथ खेलना नहीं चाहता। He he is grey, वो ग्रे कलर का है, I don't want to play with him, मैं उसके साथ खेलना नहीं चाहती। उसके भाई बहनों ने उसे रिजेक्ट कर दिया क्योंकि वो देखने में सुंदर नहीं था। Many day passed, the duckling grew big but their their bright yellow feather grew dull. बहुत दिन जब निकल गए तो वो डकलिंग्स जो हैं बड़े तो हो गए, लेकिन उनके फेदर जो है डल हो गए। और वो जो डकलिंग था वो जब अपने भाई बहनों को देखता था तो वो बहुत बेचारा दुखी हो जाता था, क्योंकि उसके भाई बहन उसके साथ बातचीत नहीं करते थे। बच्चों, आज मैंने इतनी ही दूर स्टोरी आपको बताई, कल मैं फिर इसे कंटिन्यू करूँगी। आज इसमें जो भी आपके हार्ड वर्ड हैं उसे आप लर्न कर लेंगे और उनको स्पेलिंग सहित लर्न करेंगे और अपनी कॉपी में लिखेंगे। That's all, thank you.